दोस्तों आजकल Google Chrome का यूज कौन नहीं करता, हम में से लगभग हर कोई इस Chrome ब्राउज़र का यूज करता है और यह आपको हर मोबाइल में भी देखने को मिल जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस Chrome के अंदर चार ऐसी Trick छुपी है, यदि आप इन सभी को सीख लेते हो ना तो यकीन मानिए आपकी बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाली है। तो ये सेटिंग कौन सी है, ये फीचर क्या है, इसके लिए थोड़ा वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू कर लेते हैं। मैं कर लेता हूँ वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं Vikash4u YouTube चैनल। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं नंबर वन Trick के बारे में, जो कि है गूगल पासवर्ड मैनेजर। दोस्तों ये Trick उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है जो अपना यूज़र नेम और पासवर्ड भूल जाया करते हैं। दोस्तों हम में से सभी लोग बहुत सारे वेबसाइट जैसे कि फेसबुक हो गया, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन बैंक या फिर कहीं भी अपना अकाउंट बना लेते हैं और जब हमें किसी अन्य ब्राउज़र पे लॉगिन करना होता है तब हम अपना पासवर्ड या फिर यूज़र नेम भूल जाया करते हैं। तो ऐसे में इसे पता करने के लिए आपको सबसे पहले अपने Chrome ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा। अब आप ऊपर इस थ्री डॉट पे क्लिक करके जाएंगे सेटिंग वाले ऑप्शन में। इसमें आने के बाद नीचे आपको एक पासवर्ड का ऑप्शन दिखेगा तो उस पर टैप कर देना है। इसके बाद आपको वे सारे वेबसाइट दिख जाएंगे जहां पे आपने Chrome ब्राउज़र से लॉगिन किया होगा। इसके बाद आप जिसका भी पासवर्ड चेक करना चाहते हैं तो सिंपली आप उस पर टैप करेंगे और इसके बाद आप यहां से आसानी से उसका यूज़र नेम और पासवर्ड देख पाएंगे। अब बात करते हैं सेकेंड Trick के बारे में, जो कि आपको हर Google Chrome में देखने को मिल जाता है और जिससे आप अपना नुकसान होने से भी बचा सकते हो। दोस्तों जब आप Chrome ब्राउज़र में यूट्यूब वीडियो देखते हो, फेसबुक वीडियो देखते हो या फिर कुछ और भी देखते हो तो वहाँ पे आपका जो इंटरनेट डेटा है वो बहुत ही ज़्यादा यूज होता है। तो दोस्तों आप कितना भी इंटरनेट का यूज करो और आपका जो डेटा है वो जल्दी जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो इसके लिए सिंपली आपको अपने Chrome ब्राउज़र में एक सेटिंग कर लेना होगा। तो इस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Chrome ब्राउज़र को ओपन करना होगा। इसके बाद इस थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको जाना होगा सेटिंग वाले ऑप्शन में। अब आप यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है लाइट मोड का, जिस पे टैप कर देना है और यहाँ से इसे ऑन कर देना है। हमने पहले से इसे ऑन कर रखा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसने मेरा कितना ज़्यादा डेटा इन सभी वेबसाइटों से सेव करके रखा हुआ है। तो आप इस सेटिंग को ऑन करके अपना बहुत सारा डेटा बचा सकते हो और दिन भर उसका यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं थर्ड नंबर Trick के बारे में, जिसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना ही चाहिए यदि आप Chrome का ही इस्तेमाल करते हो तो। तो दोस्तों इसके लिए सिंपली आपको फिर से अपनी Chrome ब्राउजर को ओपन कर लेना होगा। फिर आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। इसमें आने के बाद आपको जाना होगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। इसमें आने के बाद आपको नीचे एक यूज सिक्योर डीएनएस का ऑप्शन मिल जाता है, जिस पे टैप करके इसको ऑन कर देना है। दोस्तों अब बात आती है कि आखिर ये सेटिंग करने से क्या होगा।
दोस्तों होता क्या है कि आप बहुत सारे सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट का यूज़ तो करते ही होंगे, तो जब भी हम गूगल पे कुछ सर्च करने आते हैं तो उसका एक फर्जी वेबसाइट खुल के हमारे सामने आ जाता है। जैसे कि मेरा जो बैंक है वह एस बी I है, और जब हम इस एस बी I के वेबसाइट पर जाते हैं और गलती से इसके फर्जी वेबसाइट पर चले गए हैं और वहाँ पर गलती से यदि मेरा ट्रांजेक्शन हो जाता है तो वहाँ पर हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। लेकिन यदि आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हो तो इसके बाद यह जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस ऐप की बन जाती है, जिससे आपका अकाउंट के हैक होने की संभावना जो होती है बहुत ही कम हो जाती है। अब बात कर लेते हैं लास्ट Trick के बारे में, जो कि आपको कभी ना कभी काम आ ही जाएगी। दोस्तों आपके Chrome ब्राउज़र में टैब की बहुत ही अच्छी सुविधा दी गई है, जिसका प्रयोग करके आप एक ही ब्राउज़र में कई सारे साइट को ओपन कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे कुछ लिखकर सर्च करता हूँ और इसके बाद यदि हमें दूसरे साइट पे जाना होगा तो हम सिंपली ये जो एक करके आपको दिख रहा है इस पर टैप करके यहाँ पे न्यू टैब पे क्लिक करके और यहाँ से हमें जिस साइट पे भी जाना है उस पर सर्च करके आसानी से जा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक ही ब्राउज़र में कई सारे साइट ओपन कर सकते हो इस न्यू टैब की मदद से। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और हाँ, कमेंट में नाइस Trick लिखना मत भूलें। मिलता हूँ आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।